के बाद किसी स्टूडेंट ने कंप्लेंट की, कंप्लेंट होने के बाद हुआ ये कि गवर्नमेंट ने वहाँ पे छापा मार दिया रीज़न के साथ कि हाउसिंग एक्सपेंसिव है। जो वो रोक सकते हैं वो यही रोक सकते हैं कि जो नए लोग आ रहे हैं, जिसमें मैक्सिमम नंबर जो होता है वो स्टूडेंट का ही होता है हर साल Canada आने वाले का, अब उन लोगों के ऊपर cap. Hello guys, welcome back to the blog. This is Harinder Bhatia back with you once again with another blog. So आज की जो video है वो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। इन्फॉर्मेटिव इस हिसाब से है क्योंकि स्पेशली जो लोग Canada में अपना फ्यूचर देख रहे हैं, इमिग्रेट होना चाह रहे हैं यहाँ पर, चाहे वो स्टडी वीज़ा है, पीआर है, वर्क वीज़ा है, कोई भी ऐसा वीज़ा है, अब उनके लिए जो है प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं टाइम टू टाइम। Because जैसा हम हर जगह पे सुन रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट हो रही है, हाउसिंग इश्यूज़ हैं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं और गवर्नमेंट भी इस चीज़ के साथ कहीं ना कहीं पे स्ट्रगल कर रही है। सो, इस video के अंदर देखेंगे कि क्या क्या चेंजेस आने वाले हैं या क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं और आपको किन किन चीज़ों पे ध्यान रखना है। So let's start this video. So guys, सबसे पहले बात करते हैं कि रिसेंटली हुआ क्या है। सो रिसेंटली जुलाई के अंदर जो 2023 जुलाई था, इसके अंदर काफ़ी सारी जो मिनिस्ट्रीज़ थी उसमें शफलिंग की गई है। सो बेसिकली हुआ ये है कि जो लोग इमिग्रेशन मिनिस्टर थे, हाउसिंग मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, काफ़ी सारी चीज़ों में चेंजेस किए गए हैं। एक्चुअली ये गवर्नमेंट ऑलरेडी पिछले दो तीन सालों से काम कर रही है। 2021 में इस गवर्नमेंट को लाया गया था, लिबरल गवर्नमेंट को, जो कि जिसमें जस्टिन ट्रूडो जो हैं पीएम हैं यहाँ Canada के। अब उसके बाद जो है अक्टूबर के आसपास में जो है इनको बनाया गया यहाँ पर, और उसके बाद अभी रिसेंटली 2023 के अंदर इन चीज़ों को वापस से शफल किया गया। सो अक्टूबर के अंदर फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट बनी थी 2021 में, और जुलाई 2023 के अंदर इसको दोबारा से शफल किया गया। सो ऑलमोस्ट दो सालों के लिए जिन जिन लोगों के पास मिनिस्ट्रीज़ थी उनके पास ही मिनिस्ट्रीज़ थी। अब बात करते हैं इसका इमिग्रेशन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ा है। अब एक्चुअली प्रॉब्लम तो काफ़ी टाइम से चल रही है, जब से रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है उसके बाद से ही और कोविड वगैरह के सीन से ही काफ़ी सारे इश्यूज़ आने लगे, और यहाँ Canada के अंदर नहीं वर्ल्ड वाइड ही हर चीज़ का कोई ना कोई इश्यूज़ आ ही रहे हैं। अब अगर Canada की स्पेसिफिक बात करते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ से गुजर रहे हैं राइट now, जिसमें इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई जा रहे हैं। फिर हाउसिंग प्राइसेस को लेकर था कि हाउसिंग प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेट कर रहे हैं, उनको रोकने के लिए गवर्नमेंट किया, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया। उनके उनके परिणाम से हुआ ये कि हाउसिंग जो है स्टेबल हो गई। अब हाउसिंग ना गिर रही है, ना बढ़ रही है, ना कुछ हो रहा है। बट जिन लोगों के इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, जो लोग हाउस ओनर्स हैं ऑलरेडी, उन लोगों को मॉर्गेज भरने में प्रॉब्लम्स हुई और उन्होंने अपने रेंट्स बढ़ा दिए। सो, जहां गवर्नमेंट एक सही स्टेप लेना चाह रही थी कि हाउसिंग की कैप करना चाह रही थी, हाउसिंग के प्राइसेस को इन्फ्लेट होने से रोकना चाह रही थी, वहीं काम ऑपोजिट हो गया उस डिसीजन को लेने से। जहां इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के चक्कर में हाउसिंग को कैप किया गया, वहीं पर जो है रेंट इंक्रीज हो गए। अब ओन करने वाले लोग तो कम हैं, रेंट करने वाले लोग ज़्यादा हैं, और रेंट करने वाले मोस्टली जो लोग हैं वो हैं इमिग्रेंट्स, जो कि स्टूडेंट्स हैं, वर्क वीज़ा होल्डर्स हैं, या पीआर भी हैं, वो भी कहीं ना कहीं एक टेम्प्रेरी ही आते हैं जब तक उनको सिटीजनशिप नहीं मिल जाती है। सो सो इन सब चीज़ों को देखते हुए इस टाइम पे जो हाउसिंग है वो इस टाइम पे रेंटल की बहुत ज़्यादा एक्सपेडाइट कर चुकी है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट हो चुकी है। वन बेडरूम अपार्टमेंट की अगर मैं बात करूं वैंकूवर या toronto जैसी सिटीज़ के अंदर, इस टाइम पे उनके प्राइजेस हैं अराउंड दो हज़ार डॉलर से कैनेडियन डॉलर से प्लस में। सो आपको बाईस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ डॉलर भी भरने पड़ सकते हैं और हो सकता है इन प्राइजेस को भरने के बाद आपको उसमें यूटिलिटीज़ भी ना मिले, आपको उसमें पार्किंग भी ना मिले, लॉकर भी ना मिले। सो बहुत सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा एड ऑन्स में डालनी पड़ेंगी। सो कि बहुत एक्सपेंसिव है यहाँ पर। गवर्नमेंट मानती है कि हज़ार डॉलर के अंदर आपका जो है मंथली एक्सपेंस चल जाना चाहिए, बट हज़ार डॉलर के अंदर अगर आप दो हज़ार डॉलर का अपार्टमेंट रेंट कर रहे हैं सो वो सब चीज़ें कैसी चलेंगी। और ये स्ट्रगल गवर्नमेंट ही नहीं देख रही है, उनके नंबर ही नहीं बता रहे हैं। ये स्ट्रगल जो है यहाँ पर रिसेंट इंसिडेंट के अंदर भी देखा गया है, जहाँ पर अभी मैंने लास्ट वीक ही अभी एक स्टूडेंट की वीडियो देखी जिसमें एक स्टूडेंट नेपाल से आए हुए हैं। और ये तो सिर्फ एक स्टोरी है एक नेपाली स्टूडेंट की, ऐसा नहीं है सिर्फ नेपाल से आए स्टूडेंट्स के साथ, बल्कि किसी भी देश से आए हुए स्टूडेंट्स के साथ, चाहे वो इंडियंस हैं, चाहे वो पाकिस्तान से है, बांग्लादेश से, नेपाल से, कहीं से भी हैं स्टूडेंट्स, हर कोई इंसान जो है इस टाइम पे स्पेशली स्ट्रगल कर रहा है कि हाउसिंग तो है ही नहीं। स्पेशली कोर एरियाज, जैसे मैंने बात की आपको, बिल्कुल जो कोर एरियाज लाइक जीटीए का एरिया हो गया जिसमें मिसिसागा, brampton, स्कारब्रो इस टाइप के एरियाज आते हैं, वहाँ पर अभी किसी ने अभी इतनी स्टोरी शेयर करी और
Toll the housing crisis is taking on some international students.
One young man speaking out about the crowded and difficult living conditions he's been enduring for months. CTV's Beth McDonnell reports.
There are actually five rooms and they are not well, uh, insulated.
Step underground and it's easy to see walls in disrepair and tight living quarters in the basement of this small Scarborough bungalow.
It's a kind of, uh, kind of torture or something like that.
Since January, Ashish Sharma says more than a dozen people have stayed in the basement at different times, with more people living upstairs. He sleeps on a mattress on the floor next to another tenant.
Just for sleeping is okay, but if you want to study there and if you want to focus, um, it's a terrible place. First few months, I shared a mattress with somebody because there was no mattress available at that time. And after some time, um, uh, the, the uh, people, uh, the friends, uh, they collected the mattress from outside, maybe s-, from the street, and they...
His accommodations, but they were too expensive, and he found this place on his own, paying around $500 a month.
If I have to leave, um, this place, uh, I have to, I think I have to pay more than this, uh, obviously, I think, and that's the one fear. And nowadays, for international students, it's really hard to, uh, get a job.
सो इन चीज़ों के बाद किसी स्टूडेंट ने कंप्लेंट की, कंप्लेंट होने के बाद हुआ ये कि गवर्नमेंट ने वहाँ पे छापा मार दिया। उसके बाद होता ये है कि अब वो स्टूडेंट को नोटिस मिल गया है एक से दो महीने के अंदर उनको वो जगह खाली करनी है। सो ऐसा कंप्लेंट करने से भी बात रहने वाली नहीं है। एक एक स्टूडेंट उस वन बेडरूम की बेसमेंट में रहने का पाँच पाँच सौ डॉलर दे रहा है, मतलब एक बेडरूम बेसमेंट जो बेसमेंट है उसका भी पंद्रह सौ से दो हज़ार डॉलर के आसपास इस टाइम पे जीटीए के अंदर रेंट है।
सो इन चीज़ों को देखते हुए अभी रिसेंटली जो शॉन फ्रेजर, जो कि पहले इमिग्रेशन मिनिस्टर थे Canada के, उनको अभी रिसेंटली जो है हाउसिंग मिनिस्टर बनाया गया है। अब हाउसिंग मिनिस्टर बनते ही ऑफकोर्स हाउसिंग का जो सब कुछ चल रहा है, जैसे मैंने आपको बताया, उसके अंदर उनका ध्यान जाता है और देखते हैं कि सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर हैं वो हैं स्टूडेंट्स। सो सबसे पहली जो गाज गिरने वाली है वो गिरने वाली है स्टूडेंट्स पे, क्योंकि ना तो वो वर्क परमिट वालों को बाहर निकाल सकते हैं, ना पीआर वालों को बाहर निकाल सकते हैं, इस रीज़न के साथ कि हाउसिंग एक्सपेंसिव है। जो वो रोक सकते हैं वो यही रोक सकते हैं कि जो नए लोग आ रहे हैं, जिसमें मैक्सिमम नंबर जो होता है वो स्टूडेंट का ही होता है हर साल Canada आने वाले का। अब उन लोगों के ऊपर कैप लगाने की बात की जा रही है। जब तो जनाब इमिग्रेशन मिनिस्टर सीएन फ्रेजर, जो पहले इमिग्रेशन मिनिस्टर थे, अब हाउसिंग मिनिस्टर हुए हैं, दो साल तक इन्होंने बड़ा चढ़ाकर बहुत ज़्यादा इमिग्रेशन को पॉपुलाइज्ड किया, लाइक बहुत सारी पॉपुलेशन जो ऐड ऑन की, ये बोल के कि यहाँ पर लेबर नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, फलाना नहीं है, इस टाइप के बंदे नहीं है, उस टाइप के बंदे नहीं है। सो बहुत सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पर इमिग्रेट किया गया, जिसकी वजह से ही आज की डेट में ये हालत है कि सब कुछ महंगा है, घर महंगे हैं, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, जॉब्स है नहीं। इन सब चीज़ों को देखने के बाद अब महाराज जी को जो है हमने इन्होंने इमिग्रेशन मिनिस्टर से हटा के हाउसिंग मिनिस्टर बना दिया और वहाँ जाते ही इनको समझ में आया कि नहीं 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 नहीं, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, इतने सारे स्टूडेंट्स को हम कैसे एकोमोडेट करेंगे, इतने तो हमारे पास घर ही नहीं है, रेंट ही नहीं है, रेंट कर ही नहीं सकते लोग। तो ये बात जिस जनाब को दो साल में नहीं समझ में आई, उनको एक महीने में ही समझ में आ गई, जिनको अभी जुलाई में बनाया गया और अगस्त के अंदर उनकी ये स्टेटमेंट है कि हमको स्टूडेंट वीज़ाज के ऊपर जो है कैप लगानी पड़ेगी, हम इतने ज़्यादा स्टूडेंट वीज़ाज नहीं दे सकते हैं। So this is very very worst decision I think, और गवर्नमेंट का एक बहुत ही बैड स्टेप है जहां पर वो अपनी नाकामयाबियों को छुपाने के लिए जो इमिग्रेशन मिनिस्टर थे उनको पहले ही इस चीज़ के ऊपर कैप लगानी चाहिए थी, वो ना करते हुए आज की डेट में आपने इतना ज़्यादा लोगों को यहाँ पर बुला लिया है, जिसकी वजह से सब चीज़ें जो हैं, सारी की सारी चीज़ें, जब भी आप किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल का स्टेटमेंट सुनेंगे, चाहे वो जो स्पेशली जो पावर में है इस टाइम पे गवर्नमेंट, जो लिबरल गवर्नमेंट है, उनका एक ही बात बोलनी है कि इस साल हमने तीन लाख लोग बुलाने हैं, इस साल हमने चार लाख लोग बुलाने हैं, इस साल हमने इतने लाख लोग बनाने हैं, दो हज़ार पच्चीस का टारगेट हमारा दस लाख लोगों को बुलाने का है। आप ये सब तो बोल रहे हैं कि आपने दस लाख लोग बुलाने हैं, पाँच लाख लोग बुलाने हैं, कभी किसी ने ये बात का सवाल का जवाब दिया है किसी को कि उन लोगों के रहने का क्या इंतजाम है, उन लोगों के खाने का क्या इंतजाम है, उन लोगों को जो पढ़ाई का स्टैंडर्ड है उसका क्या इंतजाम है? Standard of education is going down, standard of living is going down, making of money is going down, the people who used to work for like twenty hours, thirty hours, they are not even getting jobs for four hours a week. So ऐसा भी है कि जॉब्स या तो हैं ही नहीं और मिल भी जाती हैं तो उसके अंदर शिफ्ट्स में आवर्स नहीं मिलते। सो इन सब चीज़ों के बारे में इनको पहले तो नहीं पता था। अब नाम एक का नाम दूसरे पे डालने के लिए, दूसरे का तीसरे पे डालने के लिए करते ये हैं कि शफल कर देते हैं मिनिस्ट्री को यहाँ से वहाँ, कि पहले तो मैं ये नहीं था, अब मैं ये हूँ, अब मुझे ये समझ में आता है, तो नाम आपके ऊपर ना आए। ऐसा लगता है कि भाई नई नई मिनिस्ट्री ज्वाइन करी, अगर कुछ उन्नीस बीस गलत भी हो गया तो कोई बात नहीं है, लेकिन जिसके पास दो साल से मिनिस्ट्री है, गलती तो उसकी है ना, गलती उसकी क्या है जिसको जुलाई में मिलती है मिनिस्ट्री। सो आप कभी गवर्नमेंट का नहीं सुनेंगे कि इन लोगों को एकोमोडेट करने का क्या सीन है, और स्पेशली अगर मैं हेल्थ केयर की बात करूँ, यहाँ पर हेल्थ केयर का इतना बुरा हाल है इस टाइम पे कि अगर आप इमरजेंसी सिचुएशन, अगर लेट्स से कि अगर आपको किसी टाइप की इमरजेंसी हो जाती है Canada में और आप हॉस्पिटल में जाते हैं या आपको रेफर किया जाता है हॉस्पिटल में किसी भी सिचुएशन के अंडर में, just so let you know guys, it's take around like seven to ten hours waiting period. So आपको बेसिकली आपका नाम लिख के, आपका नंबर लेके बिठा दिया जाएगा वहाँ चेयर के ऊपर, चाहे आप मर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, कोई भी आपको बीमारी है, doesn't matter for them, you are just a patient, you are sitting outside, no problem for them, it's a problem for you, you have to deal with it. So इन सब चीज़ों के बारे में आपको सात से दस घंटे का वेट। जनाब इमरजेंसी का मतलब क्या होता है? इमरजेंसी का मतलब ये होता है कि किसी बंदे को बहुत ज़्यादा इमरजेंसी और उसको राइट वे हॉस्पिटल के अंदर एडमिट करना है, वो लोग इमरजेंसी में जाते हैं। बट यहाँ का सीन ये है इस टाइम पे कि सात से दस घंटे की वेटिंग है। अभी मैंने रिसेंटली यस्टरडे ही एक यहाँ के लोकल एमपी को भी इस बात की मेल डाली है। मुझे लगता नहीं है कि कुछ होगा, बट मैंने अपनी तरफ से एज ए सिटीज़न होने के नाते यहाँ Canada में रहते इतने दिनों से मैंने अपनी ड्यू डिलीजेंस दिखाते हुए अपने एमपीज़ को जो है मेल डाली है कि ये जो है चीज़ें प्रॉब्लम लोग यहाँ पे फेस कर रहे हैं, और पर्सनली भी मैंने, मेरी फैमिली ने भी ये चीज़ें फेस की हैं यहाँ पे। सो इन चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ। अब जो है गवर्नमेंट आप लोगों के लिए आने वाले जो लोग हैं उनके लिए कैप लगाने वाली है। सो कैप के लिए भी रेडी रहना, और हो सकता है कैप के साथ साथ शायद आपको ऑफर लेटर्स भी ना मिले, शायद उनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाएँ, या फिर वर्स्ट केस सिनेरियो ये हो सकता है कि ये लोग वीज़ा अप्रूवल रेट को अपना और गिरा देंगे, जहां इनका वीज़ा अप्रूवल रेट इस टाइम पे सत्तर एक परसेंट के आसपास है, वो गिर के पचास परसेंट या चालीस परसेंट ही रह जाएगा। So I hope guys video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है और आप Canada आने के बारे में सोच रहे हैं, प्लीज़ इस video को देखें पूरा प्रॉपर और इस video को और भी लोगों के साथ शेयर करें जो लोग आने के बारे में सोच रहे हैं। और अगर आपका ख्याल बदलता है इस video को देखने के बाद, ज़रूर एक बार सोचें कि आपको यहाँ आना है या नहीं आना है। अगर आपके पास और भी दो तीन ऑप्शंस हैं, ऑस्ट्रेलिया जाने का, यूके जाने का, न्यूजीलैंड जाने का, कहीं भी जाने का, आप अपने ऑप्शंस को ज़रूर एक्सप्लोर करें। इस भुलेखे में ना रहें इस बात के कि मेरा फलाना Canada में रहता है तो मुझे Canada ही जाना है, या मेरा पड़ोसी Canada में गया है तो मुझे Canada में ही जाना है। Canada की भेड़ चाल के अंदर ना लगे बिल्कुल भी। सिर्फ और सिर्फ भेड़ चाल है इस टाइम पे, स्पेशली 2024 के अंदर आने वाले जो स्टूडेंट हैं, तेईस वाले बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। आपको जिस स्टूडेंट से मन करता है फ़ोन करने का, आपको कहीं से भी कोई कॉन्टैक्ट्स मिलते हैं जो रीसेंट स्टूडेंट्स आए हुए हैं, प्लीज़ 2024 या 25 में जो आने का सोच रहे हैं वो एक बार ज़रूर जो रीसेंट स्टूडेंट्स हैं या रीसेंट इमिग्रेंट्स हैं यहाँ पर आए हुए स्पेशली, उन लोगों से बात करें, भेड़ चाल के अंदर बिल्कुल ना फंसें। और I hope कि video आपको बढ़िया लगी है और मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर इसी के साथ। Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching, take care guys.